हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस technical Kewat ji YouTube channel में। फ्रेंड्स, आज की इस फॉरेक्स फोरकास्ट वीडियो में हर वीक की तरह इस वीक भी हम तीन मेजर करेंसी पेयर के बारे में एक बेसिक एनालाइज करेंगे और समझेंगे इस वीक में हमें क्या ट्रेड करना चाहिए और market GBP USD, euro USD, USD JPY कहाँ ट्रेड कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप फॉरेक्स में ट्रेड करते हैं तो ये वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, आपको एक नॉलेज मिलेगा आपको इस वीक में किस तरीके से ट्रेड करना है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम समझने वाले हैं EUR/USD करेंसी पेयर को। सबसे फर्स्ट यहाँ पे दोस्तों हम फोर आवर के टाइम फ्रेम में समझने वाले हैं। यहाँ से अगर देखेंगे गाइस, यहाँ से मैंने सबसे फर्स्ट एक ट्रेंड लाइन को यहाँ पे ड्रॉ किया है। यहाँ पे अगर आप ट्रेंड लाइन को देखेंगे तो ट्रेंड लाइन का मार्केट ने बहुत अच्छे से यहाँ से सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद अगेन यहाँ पे मार्केट एक अपर डायरेक्शन में जाता हुआ नजर आ रहा है। इसी के साथ साथ यहाँ से मैंने एक अपर डायरेक्शन में एक, अम, एरिया को मार्क किया है। ये एरिया भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि मार्केट यहाँ से रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस लेता हुआ आपको नजर आ रहा है। यहाँ से फ्रेंड्स अगर आप मार्केट के स्ट्रक्चर को, अ, पहचानने का यहाँ पे ट्राई करेंगे तो देखिए मार्केट यहाँ पे इस लेवल को ब्रेक डाउन किया। यहाँ से ये जो, अ, लेवल था इस लेवल को ब्रेक डाउन करने के बाद अगेन रीटेस्ट किया और यहाँ पे दोस्तों सपोर्ट लिया, अगेन सपोर्ट लिया और फिर से यहाँ पे हमारा जो एक एरिया है इस एरिया का रेजिस्टेंस लेने के बाद अगेन सपोर्ट लेने के लिए आया है और फिर से दोस्तों इस एरिया को ब्रेकआउट करने का ट्राई किया बट ब्रेकआउट नहीं कर पाया और अगेन यहाँ पे फॉल करना स्टार्ट किया। इसके बाद सपोर्ट लेने के बाद फिर से यहाँ पे ट्राई कर रहा है दोस्तों इस लेवल का यहाँ पे टेस्ट करने का। तो दोस्तों ये लेवल हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ से अगर हम टॉप टू बॉटम फिबोनाची को यहाँ पे ड्रॉ करेंगे तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख पाएंगे ये फिबोनाची का 38% का एक रिट्रेसमेंट लेवल है। फिबोनाची का जो लेवल है यहाँ पे दोस्तों, इसलिए मार्केट बार बार रिजेक्शन यहाँ पे कर रहा है। तो अभी भी दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे मार्केट फिर से इस लेवल को टेस्ट करने के लिए जा रहा है। तो हमें यहाँ से किस तरीके से ट्रेड करना है, तो फ्रेंड्स अभी यहाँ पे हमारे लिए थोड़ा वेट करना चाहिए। इस लेवल को जैसे ही मार्केट ब्रेकआउट करता है जीरो पॉइंट, अ, थर्टी एट परसेंट का जो फिबोनाची का लेवल है इस लेवल को मार्केट अगर ब्रेकआउट करता है, ब्रेकआउट करने के बाद थोड़ा सस्टेन करता है, इसके बाद दोस्तों आप आपकी ट्रेड को बाहर डायरेक्शन में प्लेस कर सकते हैं। और टारगेट की अगर बात करें तो दोस्तों इस लेवल का आप टारगेट यहाँ से रख सकते हैं क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे तो, अ, आपको 61% का यहाँ पे फिबोनाची का लेवल नजर आएगा। तो ये एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल हो सकता है, ये मार्केट का एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल हो सकता है। कौन सा लेवल है तो आप देख सकते हैं दोस्तों 14,400 के आसपास यहाँ से आपको ये वाला लेवल देखने को मिल जाएगा।
इसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ से सेलिंग की तरफ प्लान कर रहे हैं यानी शॉर्ट करना चाहते हैं अपनी ट्रेड को तो इजेक्शन देखने को मिलता है। तो दोस्तों हम यहाँ से एक हमारी छोटी सी ट्रेड को यहाँ पे सेल भी कर सकते हैं, यानी कि दोस्तों छोटा टारगेट हम ले सकते हैं। यहाँ से हम कुछ इस लेवल का यहाँ पे टारगेट रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे तो ये मार्केट का फिर से यहाँ पे सपोर्ट लेवल है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस लेवल का यहाँ पे टारगेट रख सकते हैं एक छोटे से स्टॉप लॉस के साथ। तो इस तरीके से हम इस वीक में EUR/USD करेंसी पेयर में ट्रेड कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम समझ लेते हैं GBP/USD करेंसी पेयर के बारे में। यहाँ से फ्रेंड्स GBP/USD का चार्ट मैंने ओपन कर लिया है 4 आवर के टाइम फ्रेम में। यहाँ से फ्रेंड्स अगर हम मार्केट के स्ट्रक्चर को यहाँ पे हम ड्रॉ करेंगे तो कुछ इस तरीके से देखिए, यहाँ से अभी मार्केट एक कहीं ना कहीं मैंने एक पैरालाइज चैनल को यहाँ पे ड्रॉ किया है फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से, और आप यहाँ पे देख पाएंगे इजीली इस चैनल के अंदर ही यहाँ पे मार्केट काफ़ी टाइम से यहाँ पे ट्रेड कर रहा था। यहाँ पे देखिए आप हमारे यहाँ पे चैनल को सपोर्ट लिया, रेजिस्टेंस लिया दोस्तों, सपोर्ट लिया, रेजिस्टेंस, इसके बाद अगेन सपोर्ट और यहाँ रेजिस्टेंस सॉरी, इसके बाद यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद हमारे यहाँ पे चैनल को ब्रेकआउट कर दिया है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप ध्यान दीजिए, अभी हमें क्या यहाँ से हमारी ट्रेड को बाय डायरेक्शन में प्लेस करना चाहिए? नहीं दोस्तों, यहाँ से अभी हमें बाय नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये लेवल एक इम्पोर्टेंट लेवल है। ये मार्केट का पहले सपोर्ट था, बट अभी यहाँ पे मार्केट रेजिस्टेंस की तरह इस लेवल को फेस कर सकता है, क्योंकि यहाँ से अगर आप देखेंगे टॉप टू बॉटम फिबोनाची को यहाँ पे अगर आप ड्रॉ करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे आप इजीली देख पाएंगे फिबोनाची का कौन सा लेवल यहाँ पे निकल के आ रहा है। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, फिबोनाची का 0.23% का फिबोनाची का लेवल है। साथ ही साथ ये एक मार्केट का सपोर्ट लेवल था और अभी मार्केट का यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल भी बन चुका है। तो अभी हमें वेट करना चाहिए इस लेवल का प्रॉपर ब्रेकआउट होने तक। अगर इस लेवल को यहाँ से मार्केट ब्रेकआउट करता है, इसके बाद हमें यहाँ से बाइंग की प्लानिंग करना चाहिए, ठीक है। यहाँ से दोस्तों हम सेलिंग की प्लानिंग भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। अगर यहाँ से मार्केट रेजिस्टेंस लेता हुआ नजर आता है तो दोस्तों यहाँ पे प्रॉपर कंफर्मेशन मिलने के बाद हम सेल डायरेक्शन में ट्रेड को प्लेस कर सकते हैं और टारगेट इस लेवल का दोस्तों यहाँ पे हम टारगेट रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये वाला लेवल, ये देखिए, इस लेवल का हम यहाँ से टारगेट इजीली दोस्तों रख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ से USD/JPY में बाय भी कर सकते हैं और दोस्तों सेल भी कर सकते हैं। सेल कब करना है, यहाँ पे प्रॉपर कंफर्मेशन मिल जाए इसके बाद हम यहाँ से सेल कर सकते हैं और टारगेट कुछ इस लेवल का रख सकते हैं। कौन सा लेवल है ये, तो आप देख पाएंगे वन पॉइंट थर्टी वन 1998 का यहाँ पे आपको लेवल नजर आएगा। स्टॉप लॉस दोस्तों यहाँ पे बहुत छोटा हो जाएगा, ऊपर वाले लेवल का हम यहाँ से स्टॉप लॉस रख सकते हैं। तो इस तरीके से हम इस वीक में GBP USD currency pair में ट्रेड कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब हम समझ लेते हैं USD JPY currency pair के बारे में। फ्रेंड्स मैंने USD JPY currency pair को ओपन किया है और यहाँ पे देखिए मैंने एक डाउन डायरेक्शन में एक सपोर्ट लेवल को यहाँ पे मार्क कर रखा है एंड यहाँ पे ऊपर वाले लेवल को आप देखेंगे तो ये लेवल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहले ये सपोर्ट सपोर्ट और अभी मार्केट के लिए ये रेजिस्टेंस हो चुका है। तो अभी हमें किस तरीके से इस वीक में ट्रेड करना है, तो मार्केट को अगर आप यहाँ पे देखेंगे, देखिए इस लेवल का ब्रेकडाउन रीटेस्ट किया, अगेन फॉल करना स्टार्ट किया, सपोर्ट लिया, इसके बाद फिर से सपोर्ट, यहाँ पर रेजिस्टेंस लेने के बाद दोस्तों फिर से फॉल करना स्टार्ट किया, अगेन यहाँ पर रेजिस्टेंस लेने के बाद यहाँ पे फिर कंटिन्यू रेड कैंडल यहाँ पे बनाई है। ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कंटिन्यू मार्केट ने रेड कैंडल बनाई है। तो अभी यहाँ पे हमारे लिए प्राइस डाउन डायरेक्शन में जाता हुआ नजर आ रहा है। अभी मार्केट यहाँ से रेजिस्टेंस लेने के बाद डाउनफॉल कर सकता है कुछ इस लेवल का, ठीक है। इस लेवल का हम यहाँ से टारगेट दे सकते हैं। कौन कौन सा लेवल है तो आप देख सकते हैं 112.772 के आसपास यहाँ पे हम टारगेट रख सकते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों अगर आप यहाँ से बाइंग की प्लानिंग कर रहे हैं तो बाइंग के लिए दोस्तों यहाँ पे अभी देखिए इस लेवल का मार्केट ब्रेकआउट करेगा तब हमें बाय करना चाहिए, या फिर मार्केट थोड़ा और नीचे आ जाए, थोड़ा और मार्केट इस वाले लेवल पे आ जाए, ठीक है, थोड़ा यहाँ पे डाउन करे और डाउन करने के बाद इस लेवल को मार्केट सपोर्ट लेने लेता हुआ अगर हमें यहाँ से नजर आता तो फिर हम यहाँ से बाइंग की प्लानिंग कर सकते हैं। या अभी हमें यहाँ पे इस चैनल के अंदर ही ट्रेड करना है जब तक मार्केट इस चैनल को ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन ना दे दे तब तक, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों हम USD JPY currency pair में ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन ध्यान देना है दोस्तों, जो भी आप स्ट्रेटजी यूज करते हैं उस स्ट्रेटजी का प्रॉपर कंफर्मेशन मिल जाए आपको तभी आपको ट्रेड करना चाहिए, अदरवाइज ट्रेड नहीं लेना चाहिए और प्रॉपर हमारा स्टॉप लॉस भी होना चाहिए। तो इस तरीके से हम इस वीक में euro USD, GBP USD, USD JPY major currency pair में ट्रेड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की इस छोटी सी वीडियो से आपको एक आइडिया मिला होगा इस वीक में हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको इस वीडियो से थोड़ी भी हेल्प मिली है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नई वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye दोस्तों।